इंडिया मिडलीस्ट यूरोप कॉरिडोर G20 में अभी हाली में अनौंस हुआ है मिडलीस्ट इतना important geopolitically आज की डेट में क्यों है और मिडलीस्ट से ही ये कॉरिडोर क्यों पास किया जा रहा है आज के इस विडियो में Middle East जो की एक वैसे बड़ा complicated area माना जाता है उस area की geopolitics को बड़े ही सरल शब्दों में हम लोग समझेंगे Industrial Revolution के दोरान Britain, France और यूरोप के अन्य देश जो है Ottoman Empire नामक एक territory जिसको West Asia के नाम से पहले जाना जाता था उस इलाके से बहुत सारा oil लिया करती थी West Asia यानि कि उस समय का Ottoman Empire से oil लेकर इन सारी यूरोप के देशों ने अपना Industrial Revolution पूरा किया जब Industrial Revolution हुआ उसके कारण से यूरोप के देशों में एक दूसरे के साथ insecurity पैदा हुई क्योंकि जब देश Industrial Revolution जादा कर पा रहा था वो दूसरे देश को insecure बना पा रहा था क्योंकि यदि Britain अगर अपना Industrial Revolution बढ़ा ले तो उसको देखके France नजराज हो जाता था और France का Industrial Revolution बढ़ जाए तो उसकी वज़ा से Britain कभी नराज हो जाता इसकी वज़ा से यूरोप में सबसे पहला विश्वयुद एक हुआ और विश्वयुद एक के बाद जिस तरीके से विश्वयुद को संभाला गया उसी के कारणों से विश्वयुद दूसरा भी हो खेर हमें इस विश्वयुद के इतियास में नहीं जाना है लेकिन जब दूसरा विश्वयुद्ध खतम होता है 1945 में तो ब्रिटन, फ्रांस और यूरोप के बाकी अन्य देश जो है उनकी पावर घट जाती है और वो इस प्रतिक घट जाती है कि इन सारों की पावर US एक तरीके से ले लेता है तो विश्वयुद्ध दू के बाद ये कहना गलत नहीं होगा कि वर्ल्ड का एक सूपर पावर उस समय अमेरिका बन के उगरा अब अमेरिका जो है वो भी अपना इंडस्रियल रेवलूशन कर रहा था और वो तो पिछले सौ सालों से ही कर रहा था लेकिन अमेरिका के इंडस्रियल रेवलूशन के अमेरिका को भी तेल चाहिए था हर एक देश एक ऐसी नीती हमेशा अपनाता है और ये जियो पोलिटिक्स के नजरिये से जानना जरूरी भी है कि यदि अगर उसके पास खुद का भी तेल हो तो वो अपना तेल कभी एक्स्प्लोर नहीं करेगा अंत तक जब तक वो दूसरे देशों से तेल खरीद ना पाए अब विश्वयुद दो खतम होने के बाद जब शीत युदियाने की कोल्ड वर स्टार्ट हुआ तो उस समय अमेरिका ने दो चीजे सोची उसने कहा कि सबसे पहले तो मैं मिडल इस्ट के इलाके से यानि कि जिसको हम बेस्ट एश्या के नाम से भी जानते हैं उस इलाके से उयल लूँगा क्योंकि ब्रिटन, फ्रांस और बाकी यूरोप के अमने देश महा से पहले ही उयल ले रहे थे दूसरा उसने ये भी सोचा कि अगर मैं इन देशों से उयल खरीदूँगा तो इनको मैं यूएस डॉलर में पेमेंट करूँगा इस यूएस डॉलर से क्या होगा कि मिडल इस्ट के इलाके में यानि कि एक ऐसा इलाका जो मेरे से कई हजार किलोमीटर दूर है उस इलाके में यूएस डॉलरों का बहुत सारा जमावड़ा हो जाएगा अगर मान लीजिए कि साओधी अरब जैसा देश हो और अगर वो उस समय यूएस को तेल बेच रहा हो तो साओधी अरब को तेल बेच के क्या मिलेगा उसको मिलेगा यूएस डॉलर अभी साओधी अरब अगर बहुत सरी US डॉलर इकटा कर लेगा तो साओधी अरब उन डॉलरों का क्या करेगा जाहिर सी बात है कि वो अमेरिका की कंपनियों को invitation देगा कि आप हमारे यहां पर आईए और इनी डॉलरों को हमारे से लीजी और हमारे यहां पर infrastructure वगरा create कीजिए तो कोई भी country जो है विश्व स्थर पर एक superpower इसी तरीके से बनती है कि पहले वो जाकर वहाँ पर चीजे बेचती है और चीजे बेचने के बाद या खरीदने के बाद उस खरीद फरोत के धन्दे के दुरान वो अपनी currency को popularize करती है तो जो चीज historically अमेरिका ने की थी उस से पहले जो चीज historically Britain और France करा करते थे आज की डेट में वो ही चीज चाइना और कुछ हलके स्थर पर कोशिश करने में इंडिया भी लगी हुई है जिसकी वज़ा से हम कहते हैं कि digital transactions और रूपे कार्ड आज की डेट में जो France तक internationalize हमने किया वो एक मोहीम है उसी चीज में खेर वापस आते हैं विश्व युद्दो के बाद अमेरिका ने जब ये निरने लिया कि हम Middle East के इलाकों से तेल खरी देंगे तो Middle East में उस समय हमें जानना है कि तीन बड़ी शक्तियां थी एक शक्ति थी यहूदी लोगों की यानि कि Jews जो कि इसराइल में थे दूसरे लोग थे basically सुन्नी Muslims जो कि पूरा Gulf Arabs जिनके नाम से वो उसको जाना जाता है और तीसरे लोग थे शिया जो की सबसे बड़ा पावर था एरान अब 1948 में सबसे बड़ी समस्यां ये थी कि जब इसराइल बना तो इसराइल के बनने के बाद Middle East में ना तो सुन्नी Muslims और ना ही शियास ये दोनों के दोनों इसराइल को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे सबसे बड़ी बात ये भी है कि शिया और सुन्नी एक दूसरे से भी नफरत बहुत करते थे और एक दूसरे के साथ नफरत करने के बावजूद भी इन दोनों में एकता दिखाई देती थी जब इन दोनों से पूछा जाए कि आप दोनों को किस से सबसे ज़ादा नफरत है तो वो कहते थे येहूदियों से तो यानि कि शिया एक तो सुन्नी से कभी खुश नहीं रहेगा सुन्नी कभी शिया से कुश नहीं रहेगा अमेरिका ने कहा कि भई देखो, मैं यहूदियों को, यानि कि जीूईस को सपोर्ट तो करूँगा ही करूँगा, क्योंकि जीूईस को सपोर्ट करना पहले बृटन ने भी किया था, ब्रेटन का इंडस्रियल रेलुशन को फाइनन्स करने वाले जीूज थे, तो अमेरिका ने जब ये निरने लिया कि यहूदी तो मेरा एक ally है इसके बाद उसने कहा कि अब मेरे पास दो option है मेरे पास Shia country है जिसका नाम है एरान और मेरे पास सुन्नी देश है जिसमें साओधी अरब और बाकी United Arab Emirates वेकर आसपास के सारे देश अब इस परिस्तिती में मैं क्या करूँ तो शीत युद्द के initial years में 1960 के दशक में हम ये कहते हैं और हम ऐसा इतियास में observe करते हैं कि अमेरिका ने सबसे पहले Jews को अपना ally तो बनाया ही रखा था उसके साथ साथ उसने साथ ही में Shia's को अपना ally बनाया तो उसने का कि भई Shia एक ही देश है इरान बाकी दूसरे जगाओ पर Shia's जो है Middle East में इदर उदर वो चाए इराक में हो या वो सीरिया में हो वो सब छोटी मातरा में ही प्रेजन्ट है तो क्यों ना हम उस देश जो कि Shia country सबसे बड़ी country है Middle East उसको अपना जो है एक ally बना लिए इसकी वज़े से क्या हुआ कि अमेरिका ने Jews को अपना ally बना लिया उसके बाद उसने इरान को अपना ally बना लिया अब बचे सुनीस अब सुनीस जो थे इन लोगों के पास तेल बहुत था तो अमेरिका ने का कि इननों को खुश रखने के लिए मैं एक काम ये करता हूँ कि इनसे तेल खरीदना चालू कर देता हूँ इनको व्यापार और धंदे में अगर मैं बिजी कर दूँगा तो कहीं न कहीं ऐसी परिस्थिती हो जाएगी कि ना तो इनको समय मिलेगा शिया से नफरत करने का और ना ही इनको समय मिलेगा साथ ही में यहूदियों के उपर यानि कि जीव के उपर यानि कि इसराइल के उपर नफरत करने का अब अमेरिका की यह जो स्ट्राटिजी थी यह 1960 से लेकि 1970 के दशख तक तो ठीक चली लेकिन 1979 में एक समस्या आगी समस्या यह आई कि जो इरान था यानि कि जो शिया कंटरी थी वहां पर जो Islamic clerics थे Islamic cleric यानि कि वहां पर जो Islamic religious leaders थे वो अमेरिका के इस Alliance के बड़े खिलाफ थे उन्होंने का कि अमेरिका जैसा देश जो है वो इरान में आकर इरान को अपना एलाई बना कर इरान में वेस्टनाइजेशन कर रहा है इसकी वज़ा से हमारे यहां के लोगों की इसलामिक वैल्यूज घट रही है तो एक तरीके से इरान के अंदर 1970s के लेटर हिस्से में यानि की 1977-78 के आसपास की ऐसी परिस्थितियां पैदे होने लग नहीं कि वहां पर जितने भी यह इसलामिक स्कॉलर्स और रिलीजियस लीडर से इन लोगों ने एक मुहीम चलाई कि अमेरिका को इरान से भगाओ और ये मुहीम इविचलाई जाकर कामियाब हुई 1979 में ये मुहीम कामियाब हुई तो 1979 में एरान में एक revolution हुआ और उस revolution के तुरान उस समयãy एश्टलाख खुमेनी ने एरान में power को प्राप्ट किया जब Ayatollah Khomeini ने इरान में पावर को प्राप्त किया तो उसने सबसे पहला जो कारे किया वो ये किया कि उसमें US के साथ इरान का अलायंस तोड़ दिया अब US को दो चीजे समझा गई कि पहला मेरा जो शिया पावर था इराक और इरान के बीच में लड़ाई पैदा कर दी ये लड़ाई कैसे पैदा करी अमेरिका ने उस समय 1980 में सद्दाम हुसें जो इराक का रूलर था जो की एक सुनी लीडर था उसको बोला कि हम आपको आम्स एमूनेशन और पैसा देंगे आप इन आम्स एमूनेशन पैसे को लेकर जो है इरान के उपर प्रयोग कीजिए 1980 से लेके 1980 से लेके 1988 तक 8 साल इरान और इराक एक लड़ाई में लड़ते रहे जिसमें अब्जेक्टिव केवल ये था कि अमेरिका इरान को सबग सिखाना चाता था अब इरान एक तरीके से अमेरिका के हाथ से निकल चुका था अब अमेरिका के पास बचे थे यहूदी लोग ज्यूज इसराईल जो की हमेशा की ऐलाई थे और दूसरा बचा था उसके पास सिर्फ और सिर्फ सुन्नी देश तो अमेरिका ने उस समय सुनी देशों को कोट करना चालू करा उसने ये बोलना शुरू करा कि भाई अब हम आपको जो है इंगेज करेंगे हम आपको जो है military weapons देंगे इन military weapons से आपकी सुरक्षा होगी तो अमेरिका जो अभी तक केवल और केवल oil ले रहा था और उस oil के बदले उनको जो dollar दे रहा था उस dollar के साथ वो उनके देशों में जाकर infrastructure क्रियेट कर रहा था अब उसने एक ऐसी मुहीन चलाई कि उसने कहा कि मैं इन देशों को जो है दीरे-दीरे defense products भी बेचूँगा इससे इनके मन में मेरे एक प्रतीक एक positive प्रभाव पड़ेगा और फिर क्या होगा कि gradually मैं सुनियों को अपनी तरफ ले आऊँगा वैसे भी सुनियों से मैं oil तो खरी दी रहा हूँ तो वो तो वैसे भी खुशी है उस चीज को लेके लेकिन इरान को isolate करना मेरे लिए बहुत ही महत्वपोव है तो पूरे 1980 के दशक में ये नीती चलती रही कि शियाज जो थे इरान जो था उसने basically एक इराक के साथ लड़ाई लड़ी इस इराक की लड़ाई में अमेरिका उस लड़ाई को लड़वाता रहा और साथ-साथ इरान ने जब ये चीज़ को observe किया कि अमेरिका का सारा power अब जो है शियाज की तरफ से हटके सुनियों की तरफ चला गया है तो इरान ने उस समय Middle East के सारे आसपास के देशों में जहां-जहां पर शिया population थी वहां-वहां पर proxy groups create करना चालू कर दिये फॉर एक्जामपल जैसे पैलेस्टीन के अंदर उसने जो है proxy groups को create करना चालू कर दिया लेबनन में उस समय उसने हेजबुला नामा के एक संस्था बनाई उसके थुर उसने जो है सुन्यों के उपर आकरमन चालू कर दिया सीरिया में उसने देखा कि जो सीरिया है वहां पर भी जैदी सेक्ट के लोग रहते हैं और ये जैदी सेक्ट जो है ये तो शिया-इसलाम का ही एक सेक्ट है तो उस केस में उसने असाद फैमिली जो की जैदी शियास थे उनको भी सपोर्ट करना चालू कर दिया और इस सपोर्ट के बाद इरान ने पूरे मिडल इस्ट में एक प्रोक्सी वार चालू कर दी उस समय जब अमेरिका पैसे दे के इराक को इरान से लड़वा रहा था अब इस पूरे गेम में 1990 में जब शीतियुद खतम होता है, कोल्ड वर खतम होती है तो रश्या उस समय एक इंडिपेंडेंट पावर भी बन जाता है उससे पहले तो वो शीतियुद में अमेरिका के साथ एक लड़ाई में बिजी था लेकिन अब वो शीतियुद और एक दाओं अपने सुन्नी मुसलिम्स के साथ खेल रहा है इरान केवल एक ऐसा शीया देश है जिसको वो आइसुलेट कर रहा है तो रश्या ने सबसे पहले इरान की बैकिंग करना चालू किया आज तक रश्या और इरान एक दूसरे के साथ है दूसरा क्यूंकि रश्या का दोस तो यह जब तीनो लोग एक जूट हुए तो इसके बाद एक शीया पावर को रश्या की और चाइना की ग्राजrüली बैकिंग मिलने लग देुए दूसरी जगा पर जो सुन्नी पावरस थे उनको अमेरिका की बैकिंग मिलने लग दे और साथ ही में वह जी उसके साथ थे ले गहरी हुई 2001 में जब 9-11 का अटैक हुआ, 9-11 के अटैक के बाद अमेरिका का सारा का सारा फोकस जो है, वो लग गया पूरा का पूरा सिरफ इराक और अफगानिस्तान में, अब इस समय जब इराक और अफगानिस्तान में अमेरिका एक पूरा टाइम से बिजी हो गया, एक प्रवात करी। दूसरा उसने उन सारी प्रॉक्सी अरियास में जहां-जहां पर इरान सपोट कर रहा था उस जगा पर रशया ने भी अपना प्रॉक्सी सपोट दीरे-दीरे देना शुरू कर दिया। ताकि Iran और मजबूत हो जाए, अमेरिका के खिलाफ लड़ने के लिए, क्योंके इन प्रॉक्सी के खिलाफ अगर जब लड़ाई हो रही थी, तो वो सुनीओं को मार रहे थे, और सुनीज इंडिरेक्ली अमेरिका के सपोर्ट में थे। तो इस चेस में, जब अमेरिका बिजी था 9-11 के बाद अफगानिस्तान और इराक में तो शिया पावर दीरे दीरे राइस हुई दूसरी सबसे बड़ी चीज चाइना उस समय Middle East में बहुत गहरे तरीके से आया चाइना जैसे ही Middle East में गहरे तरीके से आया उसने मिडल इस्ट में शीतियों भी खतम होने के बाद 1990 के दशक से मिडल इस्ट से बहुत सारा तेल खरीदना चालू कर दिया और 9-11 के बाद जब चाहिना ने ये चीज अबसर्व करी गी अमेरिका तो बिलकुली बिलकुल बिजी है अफगानिस्तान और इराक की लड़ाई लड़ने में और वो बेसिकली बिजी है साथ ही में सदाम हुसेन को अटाने में तालिबान को अटाने में इधर उधर ये सब च पर इंडिया क्योंकि शीतियुद खतम होने के बाद जब इंडिया ने अपनी एकॉनमी को ओपन अप किया तो इंडिया में भी तेल के डिमांड और जादा बढ़ गई और उस टाइम पर इंडिया फिरसे एक पाटनर बनके चली गई वापस की भही सुन्नी देशों को बोल जा रहा है तेल खरीदने वाला और वो तेल बेच रहे थे इंडिया को और ये भी देख रहे थे कि इंडिया भी आने वाले समय में एक बहुत बड़ा पावर बन जाएगा जो तेल खरीदने वाला होगा हमसे लेकिन अमेरिका अपनी सारी शक्तिया उस समय जो है अफगानि और इराक के लड़ा ही लड़ रहा था तो Middle East के जो सुन्नी देश थे जिनको अमेरिका से हमेशा सपोर्ट मिलता था अमेरिका अब इनके बारे में गुर्सोची नहीं रहा था और ये चीज़ देखकर इन Middle East के देशों को बहुत बुरा लगा उनको लगा कि अमेरिका हमारे बारे में सोच क्यों नहीं रहा है तो जब उन्होंने ये एक Power Vacuum अबजर्व किया इस Power Vacuum को देखा तो चाहिना ने ये देखा साथ में कि भई अमेरिका इस समय इन लोगों की मदद नहीं कर रहा है और अगर अमेरिका इन लोगों की मदद नहीं कर रहा है Middle East में सुन्यों की तो क्यों ना इन सुन्यों की मदद हम करें तो सुन्यों से चाहिना तेल खरीदी रहा था और तेल खरीदे करीदे चाहिना ने वो Power Vacuum को फिल करना शुरू कर दिया जो अमेरिका एक वैक्यूम क्रियेट करके सारा फोकस अफगानिस्टान और इराक की लड़ाई पर लगा रहा था अब जब चाहिना ने इन शूज के अंदर स्टेप किया और वो धीरे धीरे इस Power Vacuum को भरने लगे तो उस केस में एक चीज और हो गई कि इंडिया इस गेम में पीछे नहीं रहता इंडिया ने भी अपने Historical Cultural Relations को एक्स्प्लोर करा इंडिया ने भी जितनी कपैसिटी अपनी Economic Level पे बढ़ाई उस कपैसिटी के साथ-साथ उसने भी एक Security Game खेनना शुरू कर दिया सुन्नी के साथ और वो साथ-साथ अपना Engagement Shias के साथ भी करता रहा अच्छा इंडिया के साथ सबसे बड़ा फायदे मंद पॉइंट ये था कि सुन्नी मुसल्मानों के साथ अच्छे रिष्टे historically होने के बावजूद भी हमारे रिष्टे Shias के साथ यानि कि इरान के साथ हमेशा से अच्छे रहे थे और उसका सबसे बड़ा कारण ये भी है कि भारत में आज की डिट में second largest Shia Muslim population in the world जो है इरान के बाद यहीं रहती है तो इरान को ये बात लगी कि भारत तो एक बहुत ही अच्छा मैत्वपूर देश है तो उस context में भी भारत और इरान के रिष्टे और अच्छे होने लगे तो जैसे जैसे ये चीज होने लगी तो उस समय अमेरिका का पूरा का पूरा जो ये deep prioritization था Middle East का जिसमें वो Middle East के उस इलाके को समझ ही नहीं पा रही थी कि भाई मेरी सुनियों को जरूत है अभी इस समय और मैं सिरफ सारा focus अफगानिस्टान इराग पे लगा रहा हूँ और सुनिस जो हैं इस समय जो चाइना से इंडिया से इन लोगों से engage कर रहे हैं वहाँ पर रश्या और चाइना मिलके इरान को support कर रहे हैं तो दीरे दीरे अमेरिका की जमीन जो है पूरे Middle East के पहरों तले हटने लगी और अमेरिका का एक तरीके से ये कहना गलत नहीं होगा कि भई उनका presence Middle East में गटने लगा अच्छा अब जब ये 2010 तक का समय आया जब अमेरिका को ये समझ आ गई कि भईया अफगानिस्टान और इराक की लड़ाई से अब हमारा खात्मा होने लगा है और ओसामा बिन लादेन अल्मोस्ट 2011-2012 तक पकड़ा गया और मारा भी गया वेंचुली उसके बाद तब अमेरिका को एक चीज समझ आई उन्होंने देखा कि भईया ये Middle East में हमारे पीछे पिछले 10 साल में क्या चल रहा था हमारा पूरा का पूरा पावर वैक्यूम जो है ये सुनी मुसल्मानों ने तो चाइना से फुल्फिल करा लिया तो अमेरिका ने 2011 में जाकर सुनी मुसलिम देशों को बोला कि सुनीए चाइना को हटाईए हम आ रहे हैं वापस पर सुनी मुसलमान देश उतसम में बोल दिये कि नहीं, पिछले 10 साल से आपको कोई इंट्रेस्ट नहीं था यहाँ पर कि हमारे क्या concerns है, हमारी market कैसे focus करनी है, आप अपना अफगानिस्टान और इराक की लड़ाई में बैठ के वहाँ पर नया नया technology बना मना कर उसको test कर रह हैं, अब हम चाइना को space देना चाते हैं, और जब इन लोगों ने अमेरिका को ये बात सुनी मुसलमान देशों ने बहुत सपष्ट तरीके से बोली, तो अमेरिका इस चीज से नराज हुआ, और उस समय 2011 में, ओबामा administration जो था, अमेरिका में जो ओबामा राश्रुपती थे उन्होंने order किया कि Middle East में इन सुनी देशों को तंग किया जाए, उनको तंग करने के लिए, सबसे महत्वपून चीज इन्होंने ये करी, कि इन्होंने Arab Spring का movement create कर दिया, सोचके देखिए कि पूरा Arab Spring का movement सुनी देशों के उपर आया, अब जब सुनी देशों के उपर Arab Spring का movement उस समय अमेरिका ने तुरंत दूसरी चीज़ शुरू कर दी, कि अपनी presence को वापस इस इस इलाके में लाने के लिए, उसने इरान को कोट करना चालू कर दिया, अब वो इरान के दरवाजे पे जा गर इरान को बोला, कि सुनो तुम हमने देखा है कि तुम शायद nuclear bomb मना रहे तो उस समय जो उसके traditional historical allies सुनीज थे, उनका support अमेरिका ने नहीं किया, भलकि उनको destabilize करने के लिए वहाँ पर अमेरिका ने एक movement Arab Spring नामक चला दी, और दूसरी सबसे महत्वपून चीज ये थी, कि वो इरान के साथ nuclear deal sign करने लग जया, अब अमेरिका का objective, single point agenda सिरफ ये था कि सुन्यों को सबक सिखाएं, और साथ ही में, शियाज जो इरान है, उनको एक nuclear deal दे के court कर लें, ताकि शियाज जो है, वो रश्य और चाइना के पास ज्यादा ना जया, लेकिन इरान ने उस समय अमेरिका के इस बेवकूफों वाले व्यवार का advantage उठाया, उसने nuclear deal साइन त कर लिया, तुरंट उसने दूसरे देशों के साथ dealें साइन कर लिया, जिसमें उसने भारत के साथ भी deal साइन करके, बोला कि आप गवदर पोर्ट भी बना लीजिये हमारे यहाँपर, जो गवदर पोर्ट पाकिस्तान में था, उसको counter करने के लिए सौरी, चाबार पोर्ट बना लीजिये हमारे यहाँपर, और चाबार पोर्ट का clearance इरान ने जब भारत को दिया, तो उस चाबार पोर्ट के clearance के बाद, उसने इंटरनेशनल नौट साउट ट्रंजिट कोरिडोर को भी साइन कर लिया, तो इरान ने nuclear deal का फायदा भी उठाया, अमेरिका की मूर्कता का फायदा उठाया, दूसरे देशों के साथ तुरंद डीले साइन कर लिया, और सारी commitment से बाग गया, अब जब अमेरिका ने देखा कि इरान ने तो अमारे साथ ये खेल खेल दिया, कि भी है उसने तो nuclear deal एक चाबी कोल के दरवाजा खोला, अंदर गुसा सारा समान गूट लि जब अमेरिका ने ये वेवार देखा, तो अमेरिका ने समझा कि भी यहाँ पर तो समस्या है, समस्या ये है कि भी पहली चीज इस पूरे इलाके में चाइना का दबदबा गरजोली बढ़ रहा है, इस चाइना के दबदबे को घटाना है, दूसरी चीज कि यहाँ पर हम हमारी गलती है कि हमने सुनियों के साथ बेदबाव किया, पहले उनको निगलेक्ट किया, फिर उनको हमने डीस्टेबिलाइज करा, अरब स्परिंग करके, अब अमेरिका को ये चीज इरान के उस एक्स्पिरियंस के बाद समझ आईगी, इरान एक ट्रस्ट वर्दी देश नही अपने रिष्टे सुनियों के साथ और शिया इरान के साथ बनाके रखे थे, और दोनों जगा पर इरान के रिष्टे जो थे, वो बेसिकली आर्थिक थे, तो इस आर्थिक स्थिथी में जब चाइना का एक प्रिसेंस बढ़ गया, तब अमेरिका को ये चीज समझ आईए, क कि भाईया हमें इस इलाके में डी-prioritize करके जो हम हट गए थे इस इलाके में भी री-prioritize करना हो गा लेकिन समस्या थी अमेरिका के पास अब उतना पैसा नहीं था क्योंकि अफगानिस्तान, इराग, इदर-उदर की अंशन्ट लड़ाईयों में billions of dollars बरबात कर चुके थे trillions of dollars बरबात कर चुके थे तो अब पैसा वापेस इस इस इलाके में कैसे आएगा तो अमेरिका ने फिर एक नीती बनाई अमेरिका ने सोचा कि भाईया देखिया अब हम full-fledgedly शीतियुद की तरह से वापेस इस पूरे इलाके में सुन्नी का सपोर्ट करने शीया को काउंटर करने तो अब जा नहीं सकते तो अब हम क्या करें तो अमेरिका ने 2018-2019 से एक नीती अपनानी चलू करी उसने कहा कि हम इस इलाके के मिडल इस्ट में सबसे पहले समस्या को देखतें क्या है पहली समस्या है कि इरान एक ट्रस्टवर्दी देश नहीं है दूजरी समस्या है कि चाइना का दबदबा इस इस इलाके में बहुत है वो शीयाज और सुन्नीज दोनों के साथ एक आर्थिक तोर पर इंगेज करता है और दोनों का डिपेंडमेंस हमें चाइना से घटाना है अब इस केस में अमेरिका की जो नीती थी उसके उपर दो पिलर्द आए पहला पिलर ये था कि हम अपने ट्रडिशनल ओल्ड दोस्तों का प्रयोग करते हैं इसमें से सबसे पहले तो जीउजियानी की इसराइल थे उन्होंने इसराइल को आगे करा फिर उन्होंने देखा कि भीया अगर चाइना का दबदबा इस इलाके में गटाना है तो वो एकी तरीके से गटेगा कि इंडिया का दबदबा इस इलाके में बढ़ाओ क्योंकि इंडिया एक मात्र ऐसा डेमोक्राटिक देश है जो हमारे साथ इंगेज करके अपना प्रेजन्स अगर वो इस इलाके में दबदबा अपना बढ़ा ले तो चाइना का दबदबा ऑटोमेटिकली घट जाएगा इस कॉंटेक्स्ट में सबसे पहले अमेरिका ने एबराहिम अकॉर्ड को साइन करवाया इन एबराहिम अकॉर्ड में अमेरिका ने ये कहा कि भई जो यहूदी लोग हैं जीूज हैं इसराइल हैं वो अपने रिष्टे सुन्नियों के साथ इंप्रूव करें जैसे जैसे एबराहिम अकॉर्ड के तहट इसराइल और सुन्नियों के रिष्टे इंप्रूव होए शिया फिर से आइसोलेट हो गया इरान फिर से आइसोलेट हो गया इसके बाद बूसरी चीज जो अमेरिका ने करी एबराहिम अकॉर्ड के सेकेंड स्टेप में वो बनाया I2-U2 अलायन्स इस I2-U2 अलायन्स में अमेरिका ने इंडिया को बुलाया उसने बोला कि भहिया आप इंडिया आप आईए और आप आकर इन सुन्नी देशों के साथ और यहूदियों के साथ जियूज के साथ मिलकर अपना प्रेजन्स इस इस इलाके में बढ़ाई अब एबराहिम अकॉर्ड और I2-U2 का दोनों का अबजेक्टिव ये था कि चाइना को एक मेसेज जाए कि देखिए हम आपकी परवा इस इलाके में नहीं करते हम अपने छोटे-छोटे ऐलाईज को एक जुट करके यहाँ पर मिनी लैटरल गूर्प्स बनाएंगे मिनी लैटरल गुरूप्स बनाएंगे ताकि ये सारे मिनी लैटरल गुरूप्स जो हैं यहाँ पर ये पावर अपनी डिस्प्ले कर पाएं और दूसरा उन्होंने मेसेज दिया इरान को कि देखें हम आपको भाव नहीं देते आप इस इलाके से आईसोलेटिड थे हैं और रहेंगे और हम आपको और आईसोलेट करेंगे ये दोनों चीजों के बाद अमेरिका ने अपना फोकस वापिस से ध्यान लगाना शुरू करागी अब हम वापिस जाएं ये मिनी लैटरल गुरूप्स जो हैं I2, U2, Abraham Accord ये इस इलाके में थोड़ा सा प्रेजन्स अपना बनाना शुरू करें इतनी देर में हम पहले चाइना को और रश्या को चेक करते हैं अब रश्या को चेक करने के लिए वो यूरोप गए अब जैसे ही रशिया ने देखा कि ये लोग यूरोप में हमारे को चेक करने आ रहे हैं रशिया ने यूकरेन प्राकरमण करके अमेरिका को यूकरेन के थूरू बिजी कर दिया महाँ पर यूरोप और जब ये अमेरिकन चाइना को टैकल करने गए तो चाहिना ने देखा कि बही इंडिया ने क्या ये अमेरिका ने क्या किया है चाहिना ने देखा कि जब अमेरिका जो है एबराहिम अकॉड और I2-U2 बना कर मेरे को काउंटर करने के लिए इस्ट एशिया में आ रहा है तो उसने देखा कि भाया East Asia, South East Asia के इलाके में अमेरिका ने आतेसार तीन चीजे कर दी उसने सबसे पहले वहाँ पर Quadilateral Security Dialogue बना दिया जिसको Quad के नाम से जानते हैं फिर उसने दूसरा वहाँ पर बोल दिया कि भाया अब हम इस इलाके को Indo-Pacific कहेंगे और तीसरा उसने Australia के साथ मिलकी United Kingdom के साथ मिलकर AUKUS Alliance शुरू कर दिया तो आप गेम को समझ लीजी Middle East में अपना Focus दुबारा लाने के लिए अमेरिका ने सबसे पहले Abraham Accord फिर I2-Yot2 इसके बाद उसने बोला कि अब मैं जाता हूँ रशिया और चाइना को काउंटर करने के लिए रशिया को काउंटर करने के लिए अमेरिका गया यूरोप में तो रशिया ने यूरोप में अमेरिका को बिजी कर दिया यूकरेन से युद छेड़ कर और जब अमेरिका चाइना को काउंटर करने के लिए उतिस्ट एशिया से लेके इस्ट एशिया तक गया तो अमेरिका ने वहाँ जाकर तीन अलाइंस बना दिये, क्वाडिलेटरल सेक्रूर्टी डायलोग, इंडो पैसिफिक और ओकस. अब जब चाहिना ने देखा, कि भईया एक जगा पर एबराहिम अकॉड आईटू यूटू से तुम हमारा दबदबा मिडल इस्ट में घटा रहे हो, और दूसरा फारीस्ट में पूरे आकर यहाँ पर ओकस इंडो पैसिफिक क्वाड बना रहे हो, हम तुमारे पहरों तले जाकर जमीन खीच के तुम्हें वही पर उल्टे मूँ बल गिराएंगे। चाहिना ने पिछले साल क्या किया? कि चाहिना वापस मिडल इस्ट में आया? चाहिना जैसे ही मिडल इस्ट में आया, मिडल इस्ट में आते सार चाहिना ने बोला, कि हमारे रिष्टे शियाज के साथ और सुन्नी के साथ दोनों आर्थिक तोर पर बड़े पावरफुल रहे हैं और उसने देखा कि ये शिया सुन्नी एक दूसरे से वैसे बात नहीं करते हैं हम इन दोनों को अगर दोस्त बना दें और इन दोनों की अगर दोस्ती करा दें तो ये दोनों दोस्त मिलके अमेरिका के पेरो तले तो जमीन वैसे ही निप्टा देगी इसलिए आप देखिए कि चाइना वापस इस इस इलाके में चुपचा पाया और आते सार चाइना ने अम विडलीज में आकर हमारे ही पुराने अलाई को काउंटर करके बेसिकली उन दोनों को ही दोस्त बनाने में लगा है तो जैसे ही ये हुआ अब अमेरिका के मन में एक चीज समझ आ गई अमेरिका को समझ आ गया कि भाया अब हमें इस इलाके में कुछ न कुछ करना पड़ेगा उसने जाकर फिर से सुनियों को बोला कि सुनिये हम नहीं चाते कि आप जो है चाइना के साथ जाएं सुनि देशों ने बोल दिया कि देखिए आप इल्कुल ट्रस्ट वर्दी नहीं है उन्होंने अमेरिका के मुँपे बोला कि हम आपको ट्रस्ट इसले नहीं करते क्यूंकि कभी आप इरान को कोट करते हैं कभी आप इरान के साथ डील साइन करते हैं फिर कभी आप हमें destabilize करते हैं हम इंडिपेंडेंट रहेंगे हमें जो करना हम अपने आप देख लेंगे आपको आके बताने की आवशकता नहीं है अब इतना बड़ा सनब हो गया अमेरिका को उसको समझी नहीं आई कि भीया ये चीज मेरे साथ कैसे हो गई जब अमेरिका को ये चीज समझ नहीं आई कि मेरे साथ ये चीज कैसे हो गई तो अमेरिका ने सोचा की यार कुछ तो इस इलाके में अब हमें करना ही होगा जब अमेरिका सोच ही रहा था कि हम कुछ करें इतनी देर में चाइना ने अमेरिका को जो धीरे से खड़ा हुआ था अभी गिरने के बाद उसको दुबारा गिराया BRICS के summit में हाली में इसी साल चाइना के कहने पे और रश्या के कहने पे Middle East में सुन्नी देश जो हैं वो सारे आकर पहली बात तो BRICS का पार्ट बन गए और दूसरी बात इसी साल चन महीने पहले SCO के summit में इरान को मेंबर बना दिया तो चाइना ने दिखा दिया कि भाईया हम इरान को SCO में यानि कि शियाज को SCO में और सुन्नीयों को BRICS में लाएंगे तो महारा दब दबा काटेंगे अब जब अमेरिका ने ये देखा कि भाईया हमारे पैरो तले तो जमीन निकली गई हम तो मतलब गटर में गिरके पूरे एकदम कीचड में दलदल में गिर गए तो फिर वो निकले एकदम विजे राज की तरह जैसे वो नदी से बार निकला अपना मूँ पहुचा उन्हों और देखा कि भाईया अब हम क्या करें इस कॉंटेक्स्ट में जब G20 का अभी है समिट भारत में हुआ तो गवराया हुआ बोकलाया हुआ अमेरिका जो है उसने आके ये बोला कि भाईया सुन्नी मुसल्मान देशों हम तुमसे माफी मानते हैं गलती हो गया अब आप एक काम कीजिए कि हम पर थोड़ा सा विश्वास कीजिए इस कॉंटेक्स्ट में इंडिया, मिडल इस्ट, यूरोप कोरिडोर बनाया गया प्रोपोजल आया अब इस प्रोपोजल के तहत सुन्नी देशों को ये बात बोली गई खास करके मिडल इस्ट में कि भई आप पहले तो भारत के साथ अपना इंगेजमेंट और बढ़ाईए हम ये नहीं कहरें कि चाइना के साथ घटाईए पर जितना हो सके भारत के साथ बढ़ा लीजिए और दूसरा इस कॉरिडोर के तहत जिसमें शिपिंग लाइन, रेलवे लाइन ये सब चीजें होंगी इसके तहत आप ये इंशूर कीजिए कि हम आपको एक्सेस दिलवाएंगे यूरोप की मार्केट्स का क्योंकि इंडिया, मिडल इस्ट, यूरोप कोरिडोर है अब अगर मिडल इस्ट को यूरोप की मार्केटों का एक्सेस मिलेगा तो मिडल इस्ट के अंदर डाइवर्सिफिकेशन हो जाएगा क्योंकि मिडल इस्ट जो है वो अभी चाइना को भी ओयल दे रहा है इंडिया को भी ओयल दे रहा है और अब उसको अपरचुन्टी यूरोप की मिल रही है जो कि अभी तक नहीं थी क्योंकि अभी तक यूरोप की सारी मार्गेटें रशिया पे निरबर थी और मैंने आपको बताया था कि रशिया ने अमेरिका को यूरोप में काउंटर करने के लिए यूकरेन यूद छेड़ दिया था तो अब रशिया को यूरोप में अंडर कट करने के लिए अमेरिका ने इंडिया मिडल इस्ट यूरोप कोरिडोर बनाया और मिडल इस्ट को बोला कि जितना इनर्जी रिक्वाइर्मेंट यूरोप का जो रशिया से निरबर है वो अब आप प्रोवाइड कीजिए तो मिडल इस्ट के जो ये सुनी देश हैं ये कुछ हाद तक अब थोड़े बहुत खुश होए है कि चलो इंडिया चाइना मार्केट थी ही ती अब यूरोप का एक बड़ा मार्केट है जिसको देखना है आगे लेकिन अब आप इस चीज़ को तो समझ गएगी ये इंडिया मिडल इस्ट यूरोप कॉरिडोर जी ट्विंटी में प्रोपोस किया क्यों इसके पिछे का खेल तो जान गए लेकिन ये चीज़ मत बोलिएगा जो विडियो के अंत में मैं आपको एक सबसे में प्रोपोइंट बोलना चाहता हूं कि मिडल इस्ट एक पावर कॉंटेस्ट का रीजन था है और हमेशा रहेगा तो आई होप इस मिडल इस्ट की जियो पॉलिटिक्स को कि चाइना यहां क्या कर रहा है भारत क्या कर रहा है रश्या क्या कर रहा है मिडल इस्ट वाले लोग जो है उसमें शिया क्या चाते हैं सुननी क्या चाते हैं यह सब चीज़ें हम आपको स्फुश तरीके से क्लियर हो गए है, धन्यम्मत